28 सितंबर शनिवार को है इंदिरा एकादशी, पितृपक्ष की एकादशी है और पितृपक्ष की एकादशी अपने आप में बहुत ही चमत्कारी है, क्योंकि इस दिन आपके जन्म कुंडली में गुरु भगवान तो प्रसन्न होते ही हैं, इसके साथ ही पितृ भी प्रसन्न होते हैं अगर आप भगवान विष्णु की उस दिन पूजा करते हैं। देखिए, आज जो मैं उपाय आपको बताने जा रही हूँ, हालांकि मैं तो हमेशा आपको बच्चों के शीघ्र विवाह के लिए उपाय बताती हूँ, लेकिन इस उपाय को आप अपने उस परेशानी और मुश्किल से बाहर निकलने के लिए भी कर सकते हैं जिससे आप बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। मान लीजिए कुछ ऐसी समस्या है आपके जीवन में जिससे आपको बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं दिख रहा है, या आपको लगता है कि ये परेशानी गले में पड़ गई है और निकलने वाली नहीं है, तो ऐसे में पितृपक्ष की इंदिरा एकादशी के दिन आप ज़रूर ये जो उपाय बता रही हूँ, बहुत आसान सा घर में करने वाला है, इसको ज़रूर कर लीजिएगा। आपके जीवन की हर प्रकार की परेशानी दूर हो जाएगी, जो भी परेशानी आपके लिए जीवन में बुरी तरह से एक समस्या बनकर खड़ी है। अब बात करते हैं कि किस प्रकार से आप बच्चों के विवाह को लेकर इस उपाय को करेंगे। हालांकि उपाय तो ये सभी समस्याओं के लिए एक ही रहेगा, लेकिन विशेष तौर से बच्चों के विवाह को लेकर अगर आप परेशान चल रहे हैं, बच्चे खुद भी परेशान चल रहे हैं, तो माँ इस उपाय को घर में ही कर ले। बहुत आसान सा उपाय है, कहीं कोई जाने की ज़रूरत नहीं, कोई मुश्किल नहीं है। किस प्रकार से करेंगे आप उपाय बता रही हूँ आपको, लेकिन उससे पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ वीना शर्मा। अगर आप वीडियो पसंद करते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका सब्सक्राइब हमारा मोटिवेशन है और आपका शेयर जब दूसरों के लिए अच्छा होता है तो आपके लिए भी ऑटोमेटिकली अच्छा होने लग जाता है। यही इस प्रकृति का नियम है कि अच्छा करें और अच्छा पाएँ। तो किस प्रकार से करेंगे बच्चों के विवाह को लेकर इस उपाय को? शाम के समय आपको इस उपाय को करना है। सुबह में आप इंदिरा एकादशी के दिन अगर व्रत रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं रखते हैं तब भी माँ, पिता या बच्चे खुद इस उपाय को ज़रूर कर लें। आपके घर के दक्षिण दिशा में कुछ भी बना हुआ हो, उस एरिए में मान लीजिए कोई कमरा बना हुआ है, कोई बरामदा बना हुआ है, क्योंकि हमारा पूजा घर तो दक्षिण दिशा में होता ही नहीं है, हम सब जानते हैं। हमारे कुछ और ही कोई स्टोर वगैरह या कोई ऐसा बरामदा वगैरह कुछ बना होता है, तो चिंता ना करें, कोई बात नहीं। आप उस दिशा में थोड़ी सी जगह पर दक्षिण दिशा में, कोना नहीं होना चाहिए, दक्षिण दिशा होनी चाहिए।
दिशा में थोड़ा सा साफ करके फर्श को पोछा लगा के सफाई करके सूर्यास्त के बाद एक दीपक सबसे पहले जला दीजिए वहाँ पर। और दीपक जलाने के बाद अब आपको लेना है आपके किचन की, आपके रसोई के घर की कोई भी दाल, जो भी दाल आपके पास अवेलेबल हो। मान लीजिए आप ज़्यादा मूंग की दाल खाते हैं तो मूंग की दाल होगी आपके पास, चने की खाते होंगे तो चने की दाल होगी आपके पास। जो भी दाल हो, सभी दालें भी होती हैं हमारे घर में, कोई ज़रूरी नहीं है कि एक ही दाल हो, हर प्रकार की दाल होती है। तो जो भी दाल आपके किचन में हो, रसोई में हो, थोड़ा इतना ध्यान कर लीजिएगा कि कोई ऐसे जूठे हाथ वगैरह या अपवित्र हाथ ना लगे हुए हों। वैसी दाल को आप एक कटोरी भर लीजिए दाल की, जो भी दाल हो आपकी, उस दाल को कई प्रकार की दालें मिक्स नहीं करनी है हमें। इस वीडियो में जो मैं बता रही हूँ इसमें कई प्रकार की दालें मिक्स नहीं करनी है, इसमें सिर्फ एक ही दाल आपको लेनी है, जो भी दाल आपके किचन में है बस उसको लेके, और एक लीजिए काला कपड़ा, काला कपड़ा लेना है आपको, काले कपड़े में इस दाल को डालें और अब डालें इसमें एक चम्मच तिल का। पितृपक्ष चल रहा है ना, तिल डालना उसमें ज़रूरी है। तो दाल कोई भी होगी एक कटोरी, और उसमें डाल दीजिए एक चम्मच काले तिल, और काले कपड़े में बांधकर आपके जहां आपने दक्षिण दिशा में दीपक जलाया है वहां पर इस पोटली को रख दीजिए। और पोटली को रखने के बाद वहां पर सात बार अपने पितरों को याद कर लीजिए। विष्णु भगवान का स्मरण करते हुए, ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप करते हुए आप सात बार अपने पितरों का नाम ले लीजिए। अगर आपको पता है कि आपके पितर कौन है तब उस कंडीशन में, और मान लीजिए आपको पता ही नहीं है कि आपके पितर कौन है, तो ओम श्री पित्राय नमः, ओम श्री पित्राय नमः ही सात बार आपको बोलना है। फिर फिर सात बार इस प्रकार से बोल के और विष्णु भगवान के ओम नमो भगवते वासुदेवाय का मंत्र का ग्यारह बार, इक्कीस बार बिना किसी संख्या के, आपके मन की श्रद्धा और भावना सबसे ज़रूरी है। संख्याओं का अगर आप ना भी ध्यान रखेंगे तो भी ईश्वर को कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अगर आप चाहें तो ग्यारह या इक्कीस बार जाप कर दीजिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय का। उसके बाद से इस पोटली को जलते हुए दीपक के पास रख दीजिए। और अब बच्चे के विवाह की कामना करें, प्रार्थना करें अपने पितरों से कि हम आपके वंशज हैं, हम पर कृपा करें। अगर हमसे कोई जाने अनजाने में भूल हुई है, गलती हुई है, तो हमें क्षमा करें। हमारे पिछली सात पीढ़ियों में जिसने भी जो भी गलती करी हो, पितरों के लिए अपमान किया हो, दुर्व्यवहार किया हो, उसकी हम क्षमा मांगते हैं। हम आपसे माफ़ी मांगते हैं कि हमें क्षमा करें। हमारे सारे उन सबको माफ़ करें जिन्होंने आपके प्रति कभी दुर्व्यवहार किया हो या आपके प्रति कोई आपको कष्ट पहुंचाया हो। हमें माफ़ कर दीजिए और आपके वंश को आगे बढ़ाने के लिए मंगल कार्य घर में शुरू करें। विवाह, शादियाँ, वंश वृद्धि, नौकरी, धन, संतान, संपत्ति, हर प्रकार के सुख हमें दीजिए। इतना विनती प्रार्थना उनके सामने करते हुए आप इस पोटली को वहाँ पर छोड़ दीजिए और हाथ जोड़ के नमस्कार करके खड़े हो जाइए। अब पूरी रात बीत जाने के बाद अगला दिन होगा ग्यारस के बाद, यानी कि एकादशी के बाद जो द्वादशी होती है जिसे बारस कहा जाता है, उस दिन आप इस पोटली को उठाएंगे। दीपक ऑफ हो चुका होगा पूरे रात भर में। दीपक आप तिल के तेल का जलाएं तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि पितरों के लिए तिल के तेल का दीपक ही पितृपक्ष में जलाना ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है, लाभदायक होता है। तिल के तेल का ना हो तो फिर आप किसी अन्य तेल का भी जला सकते हैं। और अब उस पोटली को अगले दिन उठा के आप ये जो दाल है जिसमें तिल मिले हुए हैं, इसको आप या तो किसी बड़े बर्तन में डाल के गाय को वैसे ही सीधा ही खिला दीजिए, और अगर सीधा नहीं खिला सकते हैं आप तो फिर रोटी में डाल के रख के खिला दीजिए। चूँकि एक कटोरी दाल ज़्यादा होगी इसलिए आप किसी बड़े बर्तन में डाल के, बड़ी थाली में डाल के आप गाय के आगे उन उसको खिला सकते हैं। खिलाना आपको गाय को ही है। यहाँ जो चीज़ ज़रूरी है वो मैं आपको कह रही हूँ, जो चीज़ ज़रूरी नहीं है वो मैं नहीं कहती आपसे। आपको गाय को ही खिलाना है, किसी अन्य जीव जानवर को नहीं खिलाना। मैं आपको पेड़ के नीचे डाल के आए दूसरे कीड़े मकोड़े खा लेंगे वो भी कह सकती थी, लेकिन हमारे उपाय ये कहता है कि ये जो चीज़ है इसको गाय को ही खिलाना है, ताकि ये पितरों के निमित्त है और पितरों के ही अर्पित की जाएगी, यानी कि गाय को ही खिलाई जाएगी। तो आप गाय को खिला दीजिए और गाय को खिलाते वक्त भी अपनी मनोकामना ज़रूर बोल दीजिए। ज़रूर करके देखिएगा। ये इंदिरा एकादशी के दिन व्रत आप ना रखते हो तो भी इस उपाय को ज़रूर करिएगा और इसके साथ ही आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। बच्चों की विवाह शादियां छोड़ के घर की हर परेशानी दूर होगी। कमेंट बॉक्स में ओम पित्राय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः जरूर लिखना। भगवान की कृपा बनेगी आप पर। Thanks for watching.